अगर आप भी हल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करिए मेरा ये चैनल डॉक्टर एजुकेशन और बेल का आइकन दबाईए ताकि आप आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाएं ट्रीटमेंट दोस्तों बहुत मुश्किल होता है बहुत लंबा चलता है अगर आप ये उम्मीद से हैं कि एक बार डॉक्टर के पास जाएंगे दस दिन की पांच दिन की तीन दिन की दवा खाएंगे और ठीक हो जाएगा तो वो रूमेटोड आर्थराइटिस ऐसे ठीक नही ही चलेगा और ट्रीटमेंट में आपको दवाएं भी लेनी पड़ेंगी फिजिकल ने पड़ेंगी और चौती चीज है सरजरी कई दफा सरजरी भी करनी पड़ती है और पांच वी सबसे जरूरी चीज है एजॉकेशन आपका बिमारी के बारे में जानना बहुत ही जरूरी है आपका बिमारी के बारे में जानना समझना अपने इलाज में खुद involved होना अगर आप बैट गए कि मेरी बिकबाल करो तो फिर आप और बिमार होते जाओगे तो इलाज क्या है मेडिसेंस, मेडिसेंस, एक्सराइज, फिजिकल थेरपी, एजुकेशन, सजरी और दोस्तों ये बहुत ज़रूरी चीज है जानना कि जितनी जल्दी जितना aggressive treatment शुरू होता है उतने ज़ादा chances हैं कि आपकी बिमारी उतनी कम बढ़ेगी और आपकी आगे चलने वाले deformities हैं, joint restrictions, motion restrictions कम होंगे ये बहुत ज़रूरी है सो आई ये बात करते हैं दवाओं की, कुछ दवाएं दी जाती हैं, पहली दवा जो सबसे commonly दी जाती वो है DMRDS, disease modifying anti-rheumatic drugs, ये पहला line of management होना चाहिए, mostly आपके rheumatic arthritis में जो के normally anti-inflammatory दवाईया, exercise और rest के साथ दी जाती हैं कि आपको अराम भी करना है, exercise भी करनी है दर्द कम करने की दवाएं भी खानी है और ये DMRDS भी खानी है तो ये पहला line होता है normally जो आपके rheumatologist देते हैं अब ये दवाईय में क्या क्या आता है, DMRDS में क्या क्या आता है, एक तो आती है methotrexate जो कि most commonly दी जाती है, methotrexate की जगा आपको लिफुनोमाइड या hydroxy chloroquine भी दिया जा सकता है और दूसरी दवाईय हैं जैसे के सलफासलाजीन, ये ज़्यादा तर सलफासलाजीन, methotrexate और hydroxy chloroquine एक साथ दी जाती है triple therapy के हिसाब से, तीन दवाईयां एक साथ, ये ज़्यादा असर करती है और ये दवाईयां आपको कुछ हफ़तों से कुछ महीनों तक भी लेनी पड़ेगी और कुछ हफ़ते कुछ महीनों तक आपको हो सकता है, कोई असर भी ना दिखे पर आपको लेना पड़ेगा, वरना आपको दिक्कत बढ़ती जाएगी और एक और बात, ये दवाईय, छोटी मुटी दवाईय नहीं है, ये सीरियस दवाईय है इनका सीरियस एफेक्ट है और कुछ लोगों में सीरियस साइड एफेक्ट भी हो सकता है इसलिए आपको आपके डॉक्टर के पास रेगुलर जाना होगा, रेगुलर ब्लड टेस्ट करने होगे ये जानने के लिए कि अगर आपमें साइड एफेक्ट बन रहे हैं, तो इसे रोग दिया जाए, दूसरी दवा दी जाए सबजें, इस दवा याने DMRD एक हो गए, मेतोट्रेक्सेट, सल्फासलाजीन, लिफलोमाइड इसके अलावा दूसरी दवाई है, एंटी इंफ्लामेटरी मेडिसन्स, याने NSAIDs, नॉन स्टेरोइडल एंटी इंफ्लामेटरी ड्रग्स, या फिर एस्पिरिन ये दवाई जो हैं दी जाती हैं आपकी सूजन और दर्द के लिए, इनको नॉर्मली अकेले नहीं इस्तमाल किया जाता, अकेले अगर आप सिर्फ एंटी इंफ्लामेटरी ड्रग्स लेंगे, सूजन और दर्द की दवाई लेंगे, क्रोसिन, कॉम्बी फ्लेम या एस्पिर दिया जाता है, और हाँ इन दवाऊ में भी साइड एफेक्ट है, लंबे समय तक इनको लेने से, आपको गैस की प्रॉब्लम, ऐसी डिटी, स्टमक, अलसर, अलसर में ब्लीडिंग, कई बार हार्ट की बिमारियां हो सकती हैं, तो इसलिए भी रेगुलर अपना हेल्ट चेक कराना जरूरी है, छे मेने साल में एक बार, जरूर, फिर एंटी मलेरियल दवाएं दी जाती हैं, जो कि हमने भी बात करी हाइडरोक्सी क्लोरोक्वीन, ये एंटी मलेरियल ड्रग बाकी की DMID और एंटी इंफ्लमेटरी ड्रग के साथ जब दी जाती हैं, तो इनका ट्रिपल एक्षन में एक अच्छा इफेक्ट दिखा गया है, रिसर्च में इसलिए इन्हें दी जाती है, चौथी दवाई जो है दोस्तों वो है स्टिरोइड्स, स्टिरोइड्स एक बहुत ही पावरफुल और खतरनाक और बहुत ही असरदार दवाई है, खतरनाक भी है, असरदार पावरफुल भी है, पावरफुल इसलिए है कि इससे बहुत ही जल्द आपके जॉइंट आपकी जोडों की सूजन और दर्द इंफ्लमेशन कम हो जाएगा, लेकिन इसके साइड एफेक्ट लंबे समय तक रह सकते हैं, कुछ दवाओं के साइड एफेक्ट होते हैं, जो कु आपके शरील में परसिस्ट कर सकते हैं, इसलिए दोस्तों स्टीरोइड जो है बिना डॉक्टर की सला के बिना डॉक्टर की और तब ही देना चाहिए, जब डॉक्टर को ये लगता है कि इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है, स्टीरोइड के अलावा और इन बाकी दवा के अलावा और कोई दवा है हाँ है एक और बायो लॉजिकल एजेंट्स करके चीजे होती है यह बेसिकली दवाएं है जो के आपके इम्यून सिस्टम जो आपके डिफेंस मेकैनिजम है उनको एफेक्ट करती है उनको अफेक्ट करती है और आपकी बिमारी को बढ़ने से रोकत यह तब दी जा सकती है जब उनका असर नहीं हो रहा मगर यह दमाएं बहुत महंगी होती है ज्यादा तर बायो लॉजिकल एजेंट्स जो है यह आपके स्किन में चमडी में दिये जाएंगे यह आपकी नस्में डारेक्ट इंजेक्शन दिये जाएगा और बहुत प्रकार क आते हैं बायो लाजिकल एजेंट्स और काफी काम करते हैं लेकिन इन में भी बहुत जादा सीरियस साइड एफेक्ट्स हो सकते हैं कुछ लोगों में कुछ लोगों में बायो लाजिकल एजेंट्स के वजए से इंफेक्शन हो सकता है कुछ में एलर्जिक रियाक्शन हो सकत और यह specialist होते हैं rheumatologist तो यह हुई सारी बात दवाओं की इतनी ही दवाएं हैं जिनको इस्तमाल किया जाता है इसके अलावा operation surgery जो होती है वो क्यों क्यों की जाती है मालीजेगर joint बहुत ही ज्यादा damage हो गया है stiff हो गया है कि हिली नी रहा तो उस joint के आसपास जो covering जो हमने बताई जो stiff हो गई है उस covering को निकाल दिया जाता है synovectomy joint lining को निकाल दिया तो joint हिलने लगेगा यह एक प्रकार की surgery है और दूसरा प्रकार है कि पूरा का पूरा joint ही निकाल दो और replace कर दो total knee replacement, total hip replacement जो होते हैं वैसे की surgery की जा सकती है यह depend करता है आपकी situation कैसी है आपका कौन सा joint कितना involved है आपको जरूरत है या नहीं mobile रहने के लिए क्योंकि अगर आप bed ridden, bed पे या कुरसी पे बैढ़ गए तो यह बिमारी बढ़ती जाएगी इसलिए physical therapy बहुत जरूरी है फिजियो थेरपी बहुत जरूरी है ताकि आपकी जो joints है जितने भी joints में दिक्कत आ रहे है उनका range of motion बरकरार रहे वो हिलते रहें आपको exercise programs दिये जाएंगे, आपको prescribe किये जाएंगे, आपके फिजियो थेरपिस्ट आपको बताएंगे कि यह यह exercises रोज करनी है, यह ऐसे करना है, यह इतनी बार करना है इन सब exercises से आपकी joint का जो function है वो maintain रहेगा, stiffness कम रहेगी और उसका जो range of motion है वो नहीं जाएगा कभी कभी आपके फिजियो थेरपिस्ट कुछ special machine से भी आपके joints को, आपके muscles को थोड़ा अंदुरूनी गर्माहट या electrical stimulation दे के दर्द और सूजन या उसकी motion ठीक करनी कोशिश कर सकते हैं, वो भी करना बुरी बात नहीं, बिल्कुल ठीक है उसके अलावा कई और तरीके की therapies होती है, जिसमें के joint protection techniques होती है, joint को protect करने के लिए कुछ instruments, या फिर आपको heat and cold therapy, गर्माहट, गरम और ठंडे से सेखना बताया जा सकता है, आपको हड़ियों के लिए splints दिये जा सकते हैं, कि अगर आपका joint जो है, वो deform हो गया, टेड़ा हो जैसी चीज, sprint जैसी चीज लगाई जा सकती है, align करने के लिए, सीधा करने के लिए, और आपको बताया जाएगा कि आपको activity continuous रखनी है, सारे joints में जितना हो सकते हैं, लेकिन activity दिन भर 24 घंटे तो नहीं कर सकते हैं, इसलिए बीच बीच में frequent rest period ज़रूरी है, rest भी बीच बी आपके दवाईयों की, आपके physical therapy की, surgery की और exercise की, एक और चीज जो लोग कहते हैं कि nutrition, nutrition का diet का क्या कोई role है, तो इस पे एक अलग से वीडियो में बनाऊंगा, लेकिन in general कई rheumatoid arthritis के लोग हैं, जो के intolerant होते हैं, या allergic होते हैं कुछ प्रकार के खाने पीने की चीजों से, और एक balanced diet अगर वो लेते हैं, तो ये देखा गया है कि अच्छी आहार, अच्छे diet, balanced diet जिसमें कि omega 3 बहुत जादा मातरा में हो, तो उससे भी आपके शरीर में inflammation कम होता है, बाकि हम जो अलग-अलग अन प्रकार के खाना पीने की चीज़े खाते हैं, जितने हम खाने पीने की च inflammatory चीज़े होती हैं, हर प्रकार के फल्फूट में हैं, हर प्रकार के लसन नदरक इन सब चीज़ों में हैं, तो ये सब यूज करके खाईए, बढ़िया इससे आराम मिलता है, मदद मिलती है, और दो चीज़ें आपको कम करनी है, छोड़नी है, दारू थोड़ी कम करनी पड कि जादा दारू पीने से ये बढ़ जाएगा, और सिग्रेट से तो बहुत दूर रही है, सिग्रेट से ये दिक्कत बढ़ती जाएगी, इसके अलावा दोस्तों आपको support groups जोईन करने चाहिए, जहां तक आप इसके बारे में खुद की दिक्कतों के बारे में दूसरे जिन त्रिपल थेरपी हमने बताई थी, उन चीजों से या साथ में जो बायोलाजिकल ड्रग्स हैं, उन चीजों से दिक्कते जो आगे आने वाली है, बिमारी बढ़ने वाली है, उसको रोका जा सकता है, कम किया जा सकता है, यहां तक कि अगर बहुत जल्दी और तगड़ा इला से बात करें, जरूर देखें, मिलें उन से और अपने इलाज के बारे में खुल के डिसकस करें, अगर आप इलाज नहीं कराएंगे, तो यह बिमारी बढ़ती जाएगी और हड़ियों के जॉइंट्स के अलावा आपके शरीर के हर एक हिस्से को पकड़ लेगी, जगड़ ल से हैं, आर्ट्री जो हैं, उसकी जो इलास्टिसिटी है, वहाँ पर भी दिक्कत हो सकती है, वहाँ पर आपके आर्ट्री हाड हो जाएंगी, तो क्या होगा, उसमें कलॉट जल्दी बनेगा, हार्ट अटैक जल्दी आएगा, यहां तक के हार्ट के अलावा, यहां तक के हार एक congestive cardiac failure हो सकता है चमड़ी को effect कर सकता है nerves को effect कर सकता है brain को effect कर सकता है तो ये बिमारी हर जगा जा सकती है तो आपको ये बिमारी control करनी पड़ेगी अपने doctor की मदद से proper treatment से ये सारे complications avoid किये जा सकते हैं और treatment के भी side effect है इसलिए doctor के पास बार बार जाना जरूरी है test बार बार कराना जरूरी है ये बात समझ लीजिए क्या इस बिमारी से बचा जा सकता है इसका कोई prevention है नहीं कोई preventive measure कोई prevention specific prevention नहीं है बस smoking छोड़ दीजिए दारू कम पीजिए और कोई भी दात में infection gum infection मत हो नहीं दीजिए सफाई hygiene रखिए regular दो बार दिन में brush करिया और healthy diet लीजे और regular health check-up कराईए उसी से फिर ये चीज ठीक हो सकती है इसके अलावा अपनी treatment में self involve होना बहुत जरूरी है आपका ये बिमारी को समझना बहुत जरूरी है और लंबे समय के लिए अपने खुद के activity को maintain करना बहुत जरूरी है अपनी activity करते हुए दर्द को कम रखना जरूरी है ऐसा नहीं कि दर्द हो रहा है मैं नहीं हिलूँगा अगर ऐसे करोगे तो नहीं हिल पाओगे और बिमारी बढ़ती जाएगी आपको करना पड़ेगा हिलना पड़ेगा आपको physical, emotional, mentally इस बिमारी से कोप करना पड़ेगा strong रहना पड़ेगा आपको अपनी आपकी life पे control करना होगा एक confidence लाना पड़ेगा कि नहीं मैं कर सकता हूँ मैं कर सकती हूँ अपना काम खुद है यह सारी बातें हुई rheumatoid arthritis की दोस्तों हमारे दूसरा वीडियो जो arthritis का है वह भी जाके जरूर देखिए वह हिंदी में है और हम जल्द ही उसमें English captions भी डालने वाले हैं सारे वीडियो जो हिंदी में हम उनमें English subtitles डालने वाले हैं और अगर कोई help करना चाहें इसमें तो जरूर हमारे जितने हिंदी वाले वीडियो हैं उनका English जो अगर आप translate करके उसी वीडियो पर कमेंट कर सकते हैं मैं आपके कमेंट को पिन कर दूगा सबसे उपर ताकि जो लोग है ताकि जो लोग हिंदी नहीं समझते अच्छे से वह भी समझ सके हमारे जो साउथ के लोग हैं कई लोग बाहर के हैं जो नहीं हिंदी समझते वह भी समझ सके और अल्दो इंग्लिश में वीडियो है लेकि कि कई लोग रिक्वेस्ट कर रहे हैं मुझसे लाइव आने के लिए so I'll be doing that मैं लाइव आउंगा जल्दी ही जब आउंगा मैं बताऊंगा so करें के कुछ ऐसा बाकी हमारे वीडियो ज़रूर देखते रहे हैं दोस्तो I hope आपको पसंद आ रहे हैं मारी महनत आपके साथ रंग जितना हो सके लोगों तो जाएं इवन गरीबों तक जाएं जो लोग वीडियो नहीं देख सकते इंटरनेट नहीं देख सकते तो आप में से कोई अगर ऐसा कुछी जो मैं मदद कर सकते तो जरूर करिए इस वीडियो को ज़ादा से ज़ादा फैलाइए और देखते रहे हम जो लोग मुझे नहीं जानते दोस्तों, मैं हूँ Dr. Paramjit, I am a consultant physician and cardiologist in Yashoda Super Specialty Hospital, Harunaga Delhi NCR, और यह है मेरा चैनल, I hope आपको चैनल पसंद आता है, और आपके comments से मुझे प्रोथावना मिलती है, तो comments करते रहे हैं, like करें इस video को share करें, till next time, I am Dr. Paramjit and you are watching Dr. Education, thank you so much for watching. झाल